नमस्कार दोस्तों, Digi Seva यूट्यूब चैनल पे आपका एक बार फिर से हार्दिक हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, 1 अप्रैल 2021 से मध्य प्रदेश शासन परिवहन विभाग ने सुशासन की दिशा में अनूठी पहल करते हुए लर्निंग लाइसेंस, ड्राइविंग लाइसेंस के नवीनीकरण एवं डुप्लीकेट ड्राइविंग लाइसेंस प्राप्त करने की प्रक्रिया को पूरी तरह से कॉन्टैक्ट लेस बना दिया है। यानी कि इसके लिए आप किसी व्यक्ति को ट्रांसपोर्ट ऑफिस जाने की ज़रूरत नहीं होगी, बल्कि घर बैठे ही कुछ जानकारी दर्ज करके ऑनलाइन प्रोसेस के द्वारा ये तीनों प्रकार के दस्तावेज आप आसानी से प्राप्त कर सकेंगे। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय भारत सरकार के सहयोग से राज्य शासन के परिवहन विभाग द्वारा मध्य प्रदेश के दो जिले यानी सतना और खरगोन में पायलट प्रोजेक्ट के रूप में 1 अप्रैल से ये फेसलेस ऑनलाइन लर्निंग सेवा प्रारंभ कर दी गई है। इस प्रोसेस के लॉन्चिंग के दौरान जिला कलेक्टर श्री अजय कटेसरिया ने फेसलेस ऑनलाइन लर्निंग लाइसेंस सेवा की विस्तार पूर्वक जानकारी देते हुए सारथी पोर्टल और घर बैठे लर्निंग लाइसेंस प्राप्त करने की तकनीकी प्रोसेस की जानकारी दी। उन्होंने बताया कि विभाग के सारथी पोर्टल पर लर्निंग लाइसेंस के आवेदन आधार ऑथेंटिकेशन के प्रोसेस पर दिए जाएंगे। पोर्टल पर आधार दर्ज करते ही सारी जानकारी दर्ज हो जाएगी और प्रमाणिकता के बाद 20 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिनमें कम से कम 12 प्रश्न का आपको सही जवाब देना होगा। इस प्रोसेस के लिए महिलाओं को कोई भी फीस नहीं देनी होगी, जबकि पुरुष के लिए दो सौ चौहत्तर रुपये ऑनलाइन फ़ीस भरनी होगी। टेस्ट में पास होने पर लर्निंग लाइसेंस सेल्फ जनरेट हो जाएगा, जिसे आवेदक प्रिंट कर सकता है। इसी प्रकार मध्य प्रदेश राज्य में 15 अप्रैल से लाइसेंस संबंधी अन्य सेवाएं जैसे ड्राइविंग लाइसेंस का नवीनीकरण, ड्राइविंग लाइसेंस की डुप्लीकेट कॉपी या ड्राइविंग लाइसेंस या ड्राइविंग लाइसेंस के एड्रेस में चेंज की प्रोसेस भी कॉन्टैक्ट लेस हो जाएगी, यानी आप सीधे आधार ऑथेंटिकेशन द्वारा ये कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो के माध्यम से हम देखेंगे किस प्रकार से हम लर्निंग का ड्राइविंग लाइसेंस जनरेट कर सकते हैं तुरंत पाँच मिनट में। तो चलिए करते हैं इस वीडियो को स्टार्ट। और उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द से जल्द कर ले, ताकि हमारे आगे आने वाले वीडियो का अपडेट आपको आसानी से मिल सके। तो सबसे पहले आपको गूगल पे सारथी परिवहन टाइप करके सर्च करना है और जो फर्स्ट लिंक है उस पर क्लिक करके उसे ओपन कर लेना है। यहाँ पर आपको ऑनलाइन सर्विसेज वाला एक टैब मिलेगा, जिसके ड्रॉप डाउन में से हमें ड्राइविंग लाइसेंस रिलेटेड सर्विसेज वाले जो लिंक है उस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर हमें काफ़ी सारे आइकॉन देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि जैसे कि apply for learner licence, apply for driving licence, apply for DL renewal, for duplicate DL, apply for change of address, update mobile number, print application number, service withdraw. इस तरह जो भी हमें सर्विस रिक्वायर्ड होगी हम इससे इन आइकॉन के माध्यम से आसानी से एक्सेस कर सकते हैं। जैसे कि हमें लर्नर लाइसेंस के लिए अप्लाई करना है तो हमें फर्स्ट कॉलम पे क्लिक करना होगा। ये स्टेप्स हैं जो हमें इस प्रोसेस में अप्लाई करने होंगे। सबसे पहले हमें एप्लीकेशन को फिल करना है। डॉक्यूमेंट हमें अपलोड करने की आवश्यकता नहीं होगी आधार ऑथेंटिकेशन के समय और ना ही फ़ोटो और सिग्नेचर। देन हमें फ़ीस पेमेंट करना होगा और अपने एप्लीकेशन का स्टेटस देखना होगा और रसीद को प्रिंट कर सकेंगे। अब हमें कंटिन्यू करने के बाद ये कैटेगरीज चूज़ करनी है, फॉरेनर, रिफ्यूजी, एक्स सर्विसमैन या फिजिकली चैलेंज, जो भी कैटेगरी है आप चूज़ कर सकते हैं। अदरवाइज आपका जो स्टेटस कैटेगरी में जनरल रहेगा ऑलरेडी, आपको कुछ चेंज नहीं करना है। Applicant does not hold driving learner licence, यानी मीन्स एप्लीकेंट के पास कोई लाइसेंस पहले से नहीं होना चाहिए। इसके बाद आपको सबमिट करना है। यहाँ पर अगर आप आधार होल्डर हैं और आपका मोबाइल नंबर लिंक है तो आपको फर्स्ट ऑप्शन, अदरवाइज आपको सेकंड ऑप्शन को चूज़ करना है। चूँकि हम आधार ऑथेंटिकेशन द्वारा बना रहे हैं तो हम फर्स्ट ऑप्शन को चूज़ करके सबमिट कर लेंगे। सेकंड ऑप्शन में आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करने की आवश्यकता होगी। तो चलिए हम, हमारा मोबाइल नंबर लिंक है आधार से, तो हम इस पर, इस प्रोसेस को चूज़ करेंगे। स्टेटस हमारा मध्य प्रदेश ऑलरेडी है, यहाँ पर हम स्टेट को हमें चेंज नहीं करना होगा। सबसे पहले अब यहाँ हमें आधार नंबर को इंटर करना होगा। आधार नंबर इंटर करने के बाद हम जनरेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे। आधार से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी चला जाएगा, जिसे हमें फिल करना है। उसके बाद हमें ये डिक्लेरेशन टिक मार्क करने के बाद और ऑथेंटिकेट पे क्लिक करना है। अगर आपका ओटीपी नहीं है तो आप ये ऑप्शन चूज करके बैक जाके विदाउट आधार ऑथेंटिकेशन वाला ऑप्शन चूज कर सकते हैं। इसके बाद जैसे ही आधार ऑथेंटिकेशन हो जाता है तो आपको इस तरह से एप्लीकेंट की डिटेल मिल जाती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एप्लीकेंट नेम, उसके डेट ऑफ बर्थ, जेंडर और एड्रेस डिटेल ऑलरेडी फिल है। तो हमें नेक्स्ट पे चले जाना है। यहाँ पर हमें स्टेट सेलेक्ट करना है और आरटीओ ऑफिस में से आरटीओ ऑफिस, जैसे कि हमने बताया कि पायलट प्रोजेक्ट में एमपी में अभी इन दो डिस्ट्रिक्ट में ये जो सुविधा है, ये फैसिलिटी है, लॉन्च की गई है। तो हम इन आरटीओ को सेलेक्ट करेंगे। प्लेस ऑफ बर्थ हम यहाँ फिल कर लेंगे। उसके बाद क्वालिफिकेशन क्या है, ग्रेजुएशन में आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, मेडिकल साइंस और नॉन मेडिकल साइंस। तो चूँकि यहाँ ग्रेजुएशन नॉन मेडिकल साइंस से है तो हमने नॉन मेडिकल साइंस वाला ऑप्शन चूज़ किया है। उसके बाद हमें ब्लड ग्रुप सेलेक्ट करना है।
देन हमें ईमेल एड्रेस फिल करना होगा। हम एप्लीकेंट का ईमेल एड्रेस फिल कर देंगे। एप्लीकेंट का मोबाइल नंबर अगर कोई दूसरा है तो वो भी यहाँ पर हम फिल कर सकते हैं, या आधार में रजिस्टर्ड वाला मोबाइल नंबर है उसे भी फिल कर सकते हैं। नीचे अगर कोई आइडेंटिफिकेशन मार्क्स है तो आप उसे डाल सकते हैं, लेकिन ये मैंडेटरी नहीं है, आप इसे लीव भी कर सकते हैं। एड्रेस वाला सेक्शन भी आपका आधार से ऑलरेडी मोस्टली जो फील्ड है वो फिल होते हैं। आपको सिंपली सब डिस्ट्रिक्ट यानी तहसील सेलेक्ट कर लेना है और आपका विलेज या टाउन सेलेक्ट करना है और आप उस एड्रेस से कितने एड्रेस पे कितने ईयर रह रहे हैं तो वो भी फिल करना होगा आपको। ये ऑप्शन भी मैंडेटरी नहीं है, आप इसे भी लीव कर सकते हैं कि आप कितने वर्ष से कितने समय से उस एड्रेस में रह रहे हैं। इसके बाद आपको जो लर्नर की किस प्रकार की ड्राइविंग लाइसेंस की आवश्यकता है वो कैटेगरी आप चूज़ कर लेंगे। जैसे कि हमने यहाँ फीमेल है तो अगर वो स्कूटी ड्राइव करती है तो नॉन गियर यानी विदाउट गियर वाली उसकी व्हीकल होगी तो हम उसे सेलेक्ट कर रहे हैं। तो आप इस तरह से motorcycle without gear non transport vehicle को सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद थोड़ा नीचे जाना है। यहाँ पर आपको जवाब देना है कि क्या आपका लाइसेंस कभी सस्पेंड हुआ है या आप डिस्क्वालीफाई हुए हैं, क्या आपने अप्लाई किया था, उसका जवाब यस या नो में करना है। फ्रेश है तो आप लीव कर दीजिए। क्या आप किसी ड्राइविंग स्कूल से ट्रेंड है उसका यस या नो में आपको जवाब देना है। अगर नहीं है तो नो छोड़ दीजिए। उसके बाद डिक्लेरेशन में क्या आप एक्सीडेंट के केस में अपने ऑर्गन को डोनेट करना चाहते हैं, तो अगर आप करना चाहते हैं तो उस पर टिक कर देना है, अदरवाइज़ लीव करना है। और सेकंड वाले ऑप्शन में यस करके आप जैसे ही क्लिक करेंगे सबमिट में तो ये एक पॉपअप ऑप्शन मिलेगा, जिसमें यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि अगर आप ओके करेंगे तो इसका मतलब है कि आप एक्सीडेंटल केस में आप अपने ऑर्गन डोनेट करना चाहते हैं। अगर आपको नहीं करना है तो आप कैंसिल कर दीजिए। उसके बाद फॉर्म वन पे क्लिक करना है। फॉर्म वन ये जो है आपका फिजिकल फिटनेस का फॉर्म है। इसमें आपको अगर आपकी किसी प्रकार की डिसीज़ है, विजन में डिफ़िकल्टी है, तो वो आपको यहाँ पर फिल करना है। तो इस फॉर्म वन यानी कि फिजिकल फिटनेस का जो ये फॉर्म है इसे ठीक तरीके से आप पढ़कर आपको फिल कर देना है यस या नो में जो भी आपका जवाब है। यहाँ मोस्टली हमारे आ, सारे जो जवाब है नो में है, तो मैं नो में क्लिक करके और आई here by वाले ऑप्शन में क्लिक करके इसे सबमिट कर दूंगा।
ये हमने डिक्लेरेशन एक्सेप्ट किया और सबमिट कर दिया। इसके बाद ओके पे क्लिक करना है तो ये हमारा फॉर्म सबमिट हो गया। अब हम इसे क्लोज़ करके वापस से अपने पुराने वाले फॉर्म में जाना है और यहाँ सबमिट बटन पे क्लिक करना है। अगेन वो सेम आर्गन डोनेशन वाला क्वेश्चन है, यहाँ पर हमें कैंसिल कर देना है। Your application has been accepted, यानी कि हमारा एप्लीकेशन एक्सेप्ट हो चुका है। अगर किसी प्रकार का रिजेक्शन होगा तो वो हायर अथॉरिटी द्वारा किया जाएगा। तो अगर रिजेक्शन भी होगा तो उनके किसी प्रोसेस में मिस्टेक की वजह से किया जाएगा। आपको यहाँ पर ओके करना है। Are you sure to want submit my data, तो ओके कर दीजिए आप, तो आपका ये फॉर्म सबमिट हो जाएगा। सबमिट होने के बाद आपको इस तरह से एप्लीकेशन नंबर मिल जाएगा। Congratulation, your application has been submitted successfully, you are not required seek any appointment और विजिट ऑफिस, यानी हमें ऑफिस में जाने की अब ज़रूरत नहीं है। हमारा जो एप्लीकेशन है पूरी तरह से सक्सेस हो चुका है। हमें ये एप्लीकेशन नंबर मिल जाता है, डेट ऑफ बर्थ, हमारा नेम, जेंडर, सारी डिटेल इस पर लिखी हुई होती है। और हमने कौन सी सर्विस के लिए प्रोसेस रिक्वेस्ट की है, ये सर्विस रिक्वेस्टेड में यहाँ पर आपको issue for new L L application, issue of new L L application, ये एप्लीकेशन हमने फिल किया है। और हमारे मोबाइल पे एक पासवर्ड आ जाता है, उस पासवर्ड का यूज करके हम इस सारथी एप्लीकेशन या सारथी वेब पोर्टल पे एक टेस्ट देंगे और अगर ट्वेंटी क्वेश्चन में से ट्वेल्व मार्क आपने पाया है तो आप पास डिक्लेयर किए जाते हैं और आपका लर्निंग का जो ड्राइविंग लाइसेंस है वो तुरंत जनरेट कर दिया जाता है। फ्यूचर रेफरेंस के लिए आप अपने इस एक्नॉलेजमेंट की पीडीएफ कॉपी सेव कर सकते हैं या प्रिंट कर सकते हैं। ठीक इसी प्रकार आप अपने एप्लीकेशन की भी जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसकी भी पीडीएफ कॉपी डाउनलोड करके इसे सेव करके रख सकते हैं या प्रिंट आउट करके एप्लीकेंट को दे सकते हैं। इसके बाद मैं नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पर हमें सेम डिटेल यानी हमारी एप्लीकेशन नंबर और आरटीओ नेम दिख जाता है, एप्लीकेंट का नेम, एप्लीकेंट का डेट ऑफ बर्थ, साथ ही बोल्ड ब्लू लाइन में आपको लिखा हुआ मिल जाएगा कि this is faceless contactless application, no need to visit RTO और एमएलओ ऑफिस, यानी आपको अब अपने ट्रांसपोर्ट या परिवहन कार्यालय ऑफिस में नहीं जाना होगा। आपका जो एप्लीकेशन है वो कंप्लीट हो चुका है। आपको सिंपल एक टेस्ट देने की आवश्यकता होगी। इसका स्टेटस भी आप चेक कर सकते हैं। टेस्ट देने के बाद आपको सर्टिफिकेट इशू कर दिया जाता है। नीचे हम अपने एप्लीकेशन के जो स्टेप, जो प्रोसेस स्टेप थे जो हमने स्टार्टिंग में दिखाया था, तो आप देख सकते हैं कि हमने कंप्लीट कर लिए हैं। इसमें डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं करना है, फ़ोटो सिग्नेचर भी अपलोड नहीं करना है, चूँकि आधार से ऑथेंटिकेट होके आया है और चूँकि ये फीमेल एप्लीकेंट का एप्लीकेशन था तो इस पर आपको फ़ीस भी पे नहीं करनी है, ये एग्जेम्प्टेड है, पूरी तरह से फ्री है। हमारा एप्लीकेशन आरटीओ लेवल पे प्रोसेस में है, यानी कि अभी हमें इसका टेस्ट देना बाकी है। अब हम वापस से अपने होम पेज पे चले जाएंगे। वहाँ पर आपको एप्लीकेशन स्टेटस का एक ऑप्शन मिलेगा, वहाँ से भी आप एप्लीकेशन नंबर डाल के और डेट ऑफ बर्थ को इंटर करके अपने एप्लीकेशन का स्टेटस चेक कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं इसके लर्निंग टेस्ट की। जैसे कि हमारे एक्नॉलेजमेंट में नोट वन में लिखा है online learner licence test password will be sent on your registered mobile number. हमारे मोबाइल नंबर पे एक पासवर्ड आता है जिसमें हम इस साइट पे जाके अपना टेस्ट दे सकते हैं। तो हम वापस से होम पेज में जाएंगे। यहाँ पर हमें नीचे से थर्ड ऑप्शन पर ऑनलाइन एल एल टेस्ट की एक लिंक मिलती है, हमें इसे ओपन कर लेना है। अब जो हमने अप्लाई किया था वो एप्लीकेशन नंबर हमें यहाँ डालना है, डेट ऑफ बर्थ इंटर करना है, उसके बाद जो पासवर्ड आया है हमारे मोबाइल पे वो इंटर करना है। अगर हमारे पास पासवर्ड नहीं आया या कि खो गया है तो हम रिसेंट पासवर्ड पे क्लिक करके अपने पासवर्ड को री एक्सेस कर सकते हैं। मान लीजिए हमारे पास ये पासवर्ड नहीं है, हमने रिसेंड किया तो हमारे मोबाइल पे फिर से वो पासवर्ड आ जाता है। अब हमें यहाँ पर इंटर करना होगा और अपना टेस्ट देना होगा। जैसे ही आप टेस्ट देते हैं, ये टेस्ट बिना वेब कैम के होता है और टेस्ट को पास करने के बाद अगर आपने ट्वेंटी में ट्वेल्व मार्क ऑब्टेन किए हैं, बीस में बारह नंबर आपके हैं, तो आप पास डिक्लेयर कर दिए जाते हैं और आपका लर्नर लाइसेंस नंबर जनरेट हो जाता है। इसे आप प्रिंट करके रख सकते हैं। अपने लाइसेंस की कॉपी को डाउनलोड करने के लिए हमें वापस से होम पेज पे जाना है। जो लिंक जहां से हमने टेस्ट दिया था, यानी फर्स्ट टैब में जो लिंक थी, टेस्ट के ठीक ऊपर वाली लिंक आपको प्रिंट लर्नर लाइसेंस यानी फॉर्म थ्री वाली लिंक पे क्लिक करना है। इस लिंक पे क्लिक करने के बाद आपको प्रोसीड बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको एप्लीकेशन नंबर फिल करना है। आप लाइसेंस नंबर से भी सर्च कर सकते हैं। एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ फिल करने के बाद रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आता है, उसे हमें इंटर करके सबमिट करना होता है।
हमारा ओटीपी रिसीव हो चुका है। अब हमें इसे इंटर करना होगा और सबमिट पे क्लिक करना होगा। जैसे ही हम सबमिट पे क्लिक करते हैं, हमारी पीडीएफ फॉर्म में जो लर्नर का लाइसेंस होता है वो दिख जाता है फोटोग्राफ के साथ, इस पे डिटेल के साथ इसकी वैलिडिटी भी लिखी होती है। इसे आप आसानी से प्रिंट करके अपने पास रख सकते हैं। तो दोस्तों, इस तरह आप ई ट्रांसपोर्ट की सुविधा घर बैठे लेकर अपना ड्राइविंग लाइसेंस या उसकी डुप्लीकेट कॉपी पा सकते हैं। इसका जो ड्राइविंग लाइसेंस का टेस्ट है, किस तरह से पास करना होगा, किस तरह से क्वेश्चन है, जल्द ही मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और अपने दोस्तों के बीच शेयर करना मत भूलें। मिलता हूँ किसी नए टॉपिक के साथ। आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।